Western Indies versus South Africa के बीच में यह जो T20 सीरीज स्टार्ट होने जा रहा है उसका पहला मुकाबला खिला जाएगा देखो Western Indies के कौन से important खिलाडी रहने वाले हैं और South Africa के कौन से important खिलाडी हैं कौन से प्लेयर का क्या रोल रहेगा यह सब जब सारी चीजे आपको पता रहेगी तो आप खुझ से एक पहतरीन टीम बना सकते हो तो इस वीडियो में आपको हर एक प्लेयर के बारे में स्ट्रेंथ और वीकनेस कौन कब कैसा परफॉर्म कर सकता यह सारी चीजे इंफॉर्म की जाएगी फ्री में तो बस आपको पूरा वीडियो देखना है विदाउट इसकिप किये तो आउ शुरुबात करते हैं यह जो मुकाबला है वो सबीना पार्किंस्टन जमाइका के राउन पर खिला जाएगा रेंच चांसे नहीं है अगर हम बात करें तो रात का यह मैच है साड़े बारा बज़े स्टार्ट होगा बारा बज़े टॉस होगा तो ध्यान रखना यह जो पांच मैच आपने देखे उसमें से चार मैच में रंच बने लेकिन जो पहला मैच आपने पर देखा इसमें भी आशा नहीं है कि वस्ट इंडीज नहीं काफी स्ट्रोगल किया चेज करते हुए इजी चेज कर लिए सिफ दो विकेट को यहां पर आऊगे और हां कुछ मैच नहीं यहां पर यहां पर यहां बने इस पिनर्स को 24 पेसर को 49 अब देखो यहां पर आपक गय attend रहेगा पुस्ट देखो और मिल चीनल देखा चैंच की यहां पर आपको第三 अबटार ऋव Forbes स्ट्रोग और हां पर आपकोई सकता यहां में वाग्यांस और लेकिन चांसें सिसके हैं वहां मैं आपको बता रहेगा प्लस फर्स्ट इनिंग में पेसर्स थोड़ा सा गेम में रहेंगे जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस जाओन होगा इस पिनर्स गेम में आएंगे तो यह ध्यान रखना इस सरीके से कुछ पिछ रहती है अब देखो यह दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है व यहां पर ऐसा हो सकता है कि काईल मेर्स टू डाउन खेल जाए जॉंसन चाल्स ओपन कर जाए फ्लेचर ओपन कर जाए और यह एक एक पोजीशन नीची आजए तो यह देखो क्या होता है ब्रेंडन किंग कैप्टन है यह चारों टॉपडर में खेलेंगे रिसेंट फॉर्म यह इनका टीवेंटी इंटरनेशनल यह डोमेस्टिक में जिसमें पांच मेंसे केवल दो पारी मैच्छा केला है काईल मेर्स का अभी रिसेंटली बीपील खेल ले थे बंगलादेश प्रिमियर लिग वहां बॉलिंग भी कर रहे थे जॉंसन चाल्स ने डोमेस्टिक लेवल अच्छा परफॉर्मस रहा है अभी बीच बीच में आई पील भी खेल रहे थे जाता मौके नहीं मिले ज्वेशन ओल्डर का भी फॉर्म अच्छा है बल्ले से भी रंच किये अकील विशन का फॉर्म ठीक थाक है बस यहां पर बीच में एक गुच्छे में विकिट आया हु चार में से आप कोई दो लेके चले जाना मैं अभी आपको आगे सिच्वेशन बता दूगा ट्रम्पिक्स कॉन रहेंगे वो भी मैं आपको आपको आगे बता दूगा ठीक है यह आपने रिसेंट फॉर्म देखें इनकी टीम से पावर देखो पहली यह देखो यह इनकी टी लेकिन आप देखोगे तो आंदर फ्लेशर का रिसेंट फॉर्म अच्छा हो रहा हो सकता आंदर फ्लेशर कीपिंग भी कर जाए ठीक है अगर वो खेलते तो बाकि काईल मेर्स ब्रेंडन किंग अली कथना जी यह यहां से अच्छा स्टाइट्स रखते है रास्टन चेस का काफी अच्छा है तो इनको हलकाई में मतले ना अब्रेक इस्पीन आ रहा है नौ इनिंग में नौ विकेट भी है अली कथना अजय का चब्विस कावर्ज है ब्रेंडन किंग का 28 काईल मेर्स का 20 कावर्ज है लेकिन थोड़ा विकेट भी डॉमेस्टिक ली निकाला हुआ है ठीक है कुछ प्लेर्स अब इत्मको इनके बॉलिंग से प्लेर्स का एक ही अच्छा स्टैट्स है लेकिन चुकी यह विकेट जाते हैं गेम इंका इंपोर्टेंस बढ़ सकता और थोड़ा बैटिंग भी आ सकता है तो इनको ध्यान रखना आगे मैं आपको इनके बारे में बताऊंगा लेकिन ओवरॉल रिकॉर्ड देखोगे तो चवाली सिनिंग में केवल 38 विकेट है मोटी का रीशन फ़र्म ठीक थाक है पांच मच में च्छे विकेट है रीशन फ़र्म भी मतलब ओवरॉल स्टैट्स भी ठीक थाकी है इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जु का चांस है कि मीडल ओर में खेलेंगे यहां पर आर्वी डूशी अपनी जो है पोजीशन में इंटर्चेंज कर सकते हैं मैं ऐसा क्यूं कहा रहा हूं क्योंकि देखो आर्वी डूशे अगर जल्दी विकेट यह है ना यह थोड़ा चाहिट और मिस्टाइप के खिलाड़ी ह सकता है बाकी देखो क्या होता है रिशेंट फॉर्म देखोगे तो रिजा इंडिक्स का दो अच्छा पा रही है तीन आप मालो क्विंटन डिकॉर का इपिल बहुत खराब गया फ्लॉप रहा है एक ही 50 है आर्वीडियू से का फॉर्म अच्छा है दो बड़ा स्कोर है ब्र वियान मॉल्डर दो विकेट चार विकेट एक विकेट फस्पन रण फैलु का अभी फॉर्म अच्छा नहीं है लेकिन इंप्वाटेंट रहते हैं ऐसे मैंचेज में ब्र फॉर्म डीसेंट है उतना अच्छा नहीं तो उतना खराब नहीं कोईट जी का फॉर्म भी निनको हलके में मत लेना différentes do five tip लेहंगे जुए यह थोनों 10 मैं आपपको आतेव दिख सकते इवन यह पी ゃक है थिक है तो यह ध्यान रखना है किन्दबाश माइस क्यद्वास दिखेव लजा हinação रहेंगे आप ल LEA का 130 यह अवरेज है यह इस्ट्राइक रेज लिग गया है मिस्टिक लिए रियान रिकल्टन का 29 रेज़ार देखो 32 रेजी आठ आठ का इंटर्टिक लेवल का इनका बाकि यहां से वियान मुल्डर इंटर्नेशनली इन्हों नहीं कुछ खास नहीं किया लेकिन डॉमेस्टिक क और क्या तब्रिस्ट का से नगीडी अगर कोईट जी नहीं खेलेंगे तो नगीडी सब लिए ने खेलेंगे तो बारत्मेंट का रिसंट है गेट्ट अब का रिखोड दोनों टीमों के और यहां पर भी वही है देखो जो प्लेस्ट नेम जो गएंस और प्लेस एग्स एलु को प्लेस्त तो को सब्सक्राइब जो थो ठीका ने मिलेंस्ट प्लेस्ट फ्ले ज चलते हैं थोड़ा पेटल देखो प्लेयर बेटल भी है यहां पर इसमें ज्यादा कुछ खास नहीं है वैसे मेर्स ने नौर्किया को 36 गेंदों में तीन बार विकर दिया लेकिन यह टेस्ट मेच की बात है बाकि सब एक बार आउट हुए है रिजा इंडिक्स मकोई के सामने 15 गेंदों में दोबर बाकी कुछ खास नहीं है आप देख सकते हो अब हम चलते हैं टीम सेलेक्शन की दरफ को लिया है फॉर्म अच्छा नहीं है आई पील में स्ट्रगल किया उससे पहले ऐसे टीट्विंटी में भी स्ट्रगल किया लेकि हिट और मिस्टाइब की खिलाड़ी हैं देखो वन डाउन या टू डाउन इससे ज्यादा नीचे जाएंगे तो मैं छोड़ दूँगा जोंचन चाल्स यह भी अभी काफी अच्छी फॉर्म में थे इनका वेस्टिंडीजे वर्सेज नेपाल के बीच में मुकाबला हो तो अच्छी फॉर्म थी एक सतक भी आया था लेकिन देखो यह ना ऐसी मजबूर टीमों के अगेंस्ट बहुत कम परफोर्मेंस करते हैं और इनकंजिस्टेंट रहते हैं तो इसलिए छोड़ दिया हो सकता है एक अच्छी पारी आजा बहुत कम गिंदों में लेकिन मैं सब्सक्राइब करते हैं अगर आप यह उपन ना करें तो आप ब्रेंडन कींग को लिके चले जाओ खराब ऑप्सन नहीं हो सकता अच्छी पर नौक आ जाए रीजा इंट्रिक्स ऄरे य अगॉर्डिंग मस्ट है पिक टेक्निकली स्ट्रॉंग बल्डे वास थोड़ा गिंश्ट यह उतना अच्छ ya trouble को ऊतना श्ष्ट अच्छ कि सामने अगर देखो जो अकील उसे ने वह पावर प्ले में आगे तो थोड़ा इनको दिक्कत हो सकता है फिलाल क्ले मैंने इनको लिया हुआ है क्योंकि इनकी टीम डॉमिनेटिंग साइट पे रहेगी तो ऐसे प्लेयर से कभी आप एक अच्छी नौक उमिद कर सकते हो रिज देगा और बैटिंग दोनों इनिंग में आ सकती है तो इनको मिनी जील वगरा में जरूर ट्राइब कर लेना तीस चालिशन भी इनका आपको बहुत आगे लेके जा सकता है रॉस्टन चेस बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं लेकिन बॉलिंग इनको जादा मिलती नहीं ह ना मिलने के कारण मैंने इनको स्मॉल लिग में कंशेडर नहीं किया रिसेंटली काफी अच्छी फ़र्म था इनका अभी जो रिसेंटली ये खेल रहे थे ऐसे टी ट्विंटी उसमें भी अच्छी फ़र्म थी लेकिन यहां पर क्या वन डाउन आएंगे या टू डाउन अभी किसमें जो अभी ये लोग चीए टी ट्वेंटी खेलते ना उसमें बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से और हो सकता है आपको बॉलिंग करते हुए दीखें फैलु काफ्यों को जीगे आप इनको लेके जा सकते हो फैलु काफ्यों को क्या है रीजन लेने का यह फर्स अगर इनकी टीम फर्स चेनिंग में बल्ले बाजी करेगी तो मैं मूल्टर को ही लेके जाओंगा ठीक है या फिर आप देखो मूल्टर अगर साथवे बाजी खेले ना तो साइद में इनको ना लो क्योंकि तब इनके गंद बाजी करने के चांसे वह हो जाएंगे कम तब आ या फिर ब्रेक जाएं बतलब इन तीनों में से किसी दो को लेके जा सकते हैं तो वह चीज है अभी के लिए खेल ने रहें क्रूगर की बात करें यहां पर देखो अभी के लिए को मैंने नहीं लिया है कोईटी जी वैसे अभी आईपेल खेल के आ रहें विकेट टेकिंग न जाए ऐसे नगीरी को ळी जाए जाएं पर अच्छा वहाँ आप्सटन है अगर इनके टीम सेकेंड ड़िंग में बॉलिंग डाल तो मेरी टीम में जगे नहीं बन पाई है मैं नौर्कया को लिए और मकोई को लिए लेक्व नौर्कया को लिए निग में मेरे अक्टा डीडी खेल रहा हूना तो नगिडी को कोई भी इनिंग में आखबन करके ले जाओ यह थोड़े ज्यादा फस्ट निंग में ज्यादा अच्छी ऑप्शन रही है बाकी अवज मा कोई देखो रीशन काफी अच्छा है फस्ट निंग सेकंड निंग दोनों में लेके जा सकते हो कटस का प्रयोग करते हैं मीडल ओवर में भी विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं फस्ट निंग में देथ में यह और है तो आप इनको लेके जाओ फस्ट निंग के गइंद बाजी में था सकते हो नगिडी के बता दिया मोटी न कभी-कभी गुच्छे में विकेट ल तो उस सिच्वेशन में अगर आप वैसे सोच के टीम बना रहे तो इनको जरूर ले ले लेना बारतमिन अगर खेलते तो डॉमस्टिक लेवल पर यह दथ में बॉलिंग करते हैं आपको पता होगा एसी सी के लिए जो जीती थी ऐसे टीटी में उनके लिए दथ में बॉलिंग कट बॉलिंग ओवर कट सकता है तो ऐसे प्लेयर्स पर में ज्यादा ध्यान देने नहीं कहूंगा ग्रेंडिंग में ध्यान देना अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस पकार सा है कप्ताने में ने रोमारियो सैफर्ड को दिया आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो अ अंदर फलचर है मेरी टीम में ठीक है ध्यान देना बाकी यहां पर में आपको बता है नौर्किया की जगे हम कब चेंज कर सकते हैं फैलु काववे को जगे तबरे साम से के जगे आप यहां पर आकी लूशन को कब लेके जा सकतो मायर्स की जगे पर ब्रेंडन किंग को कब देना है सारी चीजे वीडियो में समझाइए हर एक प्लेयर के बारे में अगर आपने पूरी वीडियो देखे होगी ने ता आप खुच से अपनी एक अच्छी टीम बना पाऊगे स्मॉल लीग की बाकी यह देखो स्मॉल लीग की टीम है अप्टू 25 मेंबर इसमें अगर आ अच्छा लेका है तो यह ध्यान रखना कि आपको उसमें लग भी चाहिए होगा आपने स्किल्स की यूज तो की है लेकिन लग फक्टर भी चाहिए नहीं तो मैं ही खुद लेके आ जाता रहेंग तो मैंने आपको इस वीडियो से काफी कुछ सिखाया यदि सिखाया तो एक लाइक जो कर देना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिए